वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से आर ओ आर ओ यानी कि सहायक समीक्षा अधिकारी समीक्षा अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा जो 11 फरवरी 2024 को कराई गई थी, रद्द हो चुकी है। 22 बारह 2024 को परीक्षा होनी है। 9 अगस्त से अगर हम देखें तो हमारे पास 130 दिवस के लगभग बच रहे हैं। जिन भी स्टूडेंट्स की अभी तक भी कोई समय की तैयारी नहीं हो पाई है जीएस और सामान्य हिंदी की, आप हमारे PAID GROUP में आकर के पूरी तैयारी कर सकते हैं। Latest paid group study for civil services का 9 अगस्त 2024 से शुरू हुआ है। सहायक समीक्षा अधिकारी समीक्षा अधिकारी की पूरी प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी आप इसमें कर सकते हैं। जो लोग मेंस का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, मेंस का भी बैच हमारा चल रहा है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। 130 दिवस में study for civil services के SELECTION MATERIAL के साथ, हमारी पेड रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस के साथ और हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज के साथ आप पूरी तैयारी कर सकते हैं। 9 अगस्त को शुरू हुए इस PAID GROUP में STRATEGY वीडियो जो दिया जा रहा है वो ये वीडियो है, आप इसको देखिए पूरा शुरू से आखिर तक, सब कुछ इसमें बताया गया है। study for civil services के इन पेड रिसोर्सेज के साथ किस तरीके से आप अपना cut off निकालना सुनिश्चित कर सकते हैं प्रारंभिक परीक्षा का। study for civil services का फुल PAID GROUP जिन लोगों ने ज्वाइन किया है, आपको तीन ग्रुप में जोड़ा गया होगा। बेसिकली थर्ड ग्रुप हमारा PAID QUIZ ग्रुप होता है, उसमें मैक्सिमम सारे लोग जुड़ते हैं। जो लोग अलग से सिर्फ PAID QUIZ ज्वाइन करते हैं उनको भी PAID QUIZ ग्रुप में जोड़ा जाता है। PAID QUIZ ग्रुप के अलावा जो लोग फुल PAID GROUP में हैं उनको जोड़ा गया होगा पेड study MATERIAL वाले ग्रुप में। study MATERIAL वाले ग्रुप में आपको रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस अब देखने को मिल रही होंगी, काफी सारा, काफी सारा study MATERIAL, PYQ वगैरह कंपाइलेशन दिया गया होगा, रीजनिंग का study MATERIAL और कुछ करंट अफेयर आपको दिख रहा होगा। और आगे भी जो study MATERIAL मिलना है उसके बारे में STRATEGY वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। डाउट क्लियरेंस वाला ग्रुप आपको दिया जाता है। डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में आपको ऐड किया गया होगा लिंक के माध्यम से, जिसमें आप कोई भी डाउट पूछ सकते हैं। study for civil services के PAID GROUP में दिया गया कोई भी study MATERIAL में से कोई भी फैक्ट आपको नहीं समझ में आ पा रहा है, आपको रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर में से कोई तथ्य नहीं समझ में आ पा रहा है, कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ पाए हैं, आप पूरे कोर्स का डाउट यहाँ पर पूछ सकते हैं। अगर आपका doubt R O R O syllabus prelim से संबंधित है तो सारा डाउट यहाँ पे सॉल्व किया जाता है हमारे PAID GROUP में। डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में आपको जोड़ने का उद्देश्य यही है कि R O R O syllabus से संबंधित कोई भी आपका डाउट है, हमारे कोर्स के study MATERIAL से संबंधित, रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर से संबंधित, PAID QUIZ या TEST SERIES के सवाल से संबंधित कोई डाउट है तो आप यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहले STRATEGY वीडियो आपको देखना होता है। ये अगस्त 9 तारीख से ग्रुप शुरू हुआ है। मान लीजिए 19 को भी आप ज्वाइन कर रहे हैं या 20 तारीख को ज्वाइन कर रहे हैं, 15 अगस्त को ज्वाइन हो रहे हैं, तो सबसे पहले आपको दो चीज़ें करनी है। STRATEGY वीडियो सबसे पहले देखना है जो वीडियो चल रहा है, और PAID GROUP में study MATERIAL कैसे देखने वाला वीडियो, जो दूसरा लिंक आपको पिन मैसेज में मिला होगा PAID GROUP में, उसको क्लिक करके देखिएगा, सब कुछ तभी यहाँ पर समझ में आएगा। इस पूरे STRATEGY वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारा study MATERIAL है उसका उपयोग कैसे किया जाना है, रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर किस तरीके से आपको एक्सेस करना है, किस तरीके से देखना है, आगे क्या study MATERIAL दिया जाएगा उसका उपयोग क्या है, और किस तरीके से STRATEGY बनाते हुए कितना डेली स्टडी करते हुए आप अपना प्रारंभिक परीक्षा का cut off निकाल सकते हैं। 200 नंबर की प्रारंभिक परीक्षा की हमको तैयारी करनी है इस ग्रुप में, तो 140 क्वेश्चन यहाँ पर जीएस के होंगे और 60 क्वेश्चन यहाँ पर हिंदी के होंगे, जो 11 फरवरी को पेपर हुआ था इसी तरीके, इसी तरीके का हुआ था। एक बार फिर से आपको दिसंबर में पेपर देना है, क्वेश्चन सारे बदल जाएँगे, लेवल और फ्लेवर क्वेश्चंस का वैसा ही आप महसूस कर सकते हैं। और जो लोग अपियर हुए थे एग्जाम में आपने देखा ही होगा, उसका रिजल्ट मैटर नहीं करता, लेकिन आप लोग कहीं ना कहीं आकलन कर पाए होंगे किस तरीके से कितनी तैयारी में आप उसमें खरे उतर पा रहे थे या फिर नहीं। उसके आंसर की भी अगर आयोग देता तो थोड़ी सी अच्छी बात होती। खैर, हम किस तरीके से ग्यारह फेब वाले जैसे पेपर के लिए तैयारी कर सकते हैं, इसके बारे में हम लोग देखना शुरू करते हैं। आर ओ का जो ये पेपर हुआ था, जो कैंसिल हुआ है, ग्यारह फेब को जो हुआ था, इससे हमें काफ़ी सीख मिलती है किस तरीके से लेटेस्ट TREND के हिसाब से आपको तैयारी करनी है और किस तरीके से पूरे सिलेबस को ओवरऑल आपको तैयार करना पड़ेगा और किस तरीके से आर ओ आर ओ का जो प्रीलिम्स पेपर और मेन्स पेपर होते हैं, one of the toughest GS के पेपर होते जा रहे हैं। आप यकीन मानिए, आप थोड़ा सा कंपेयर भी करें, अगर आप लास्ट ईयर का यूपीपीएससी अपर का प्रीलिम्स का पेपर उठा लें और ये वाला पेपर उठा लें, तो जिस हिसाब से के सवाल यहाँ पे पूछे गए, लेंदी सवाल, टफ सवाल, ट्रिकी सवाल और अलग अलग तरीके के सवाल इसमें बनाए गए, आपको कई बार लगने लगेगा कि आर ओ आर ओ का पेपर ज़्यादा टफ है। लेकिन इतने टफ पेपर होने के बावजूद भी study for civil services के स्टूडेंट आराम से 151 क्वेश्चन यहाँ पर निकाल सकते थे। हिंदी जीएस को अगर मिलाकर के बात करें, 58 क्वेश्चंस आप हमारे हिंदी के स्टडी मटेरियल से और PAID QUIZ से निकाल सकते थे। TEST SERIES हम लोग काउंट ही नहीं कर पाए थे। R O R O leak के केस की वजह से हम लोग TEST SERIES अपनी चेक ही नहीं कर पाए। आप सिर्फ देखें study for civil services के नोट्स के माध्यम से और हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज के माध्यम से, जिसमें TEST SERIES नहीं शामिल कर रहे हैं, आप 200 में से एक सौ इक्यावन क्वेश्चन यहाँ पर निकाल सकते थे और cut off ज़्यादा से ज़्यादा इन दोनों पेपर्स का एक्सपेक्टेड था 115, 120 यूआर कैंडिडेट के लिए। इतना ही एस्टिमेट किया जा सकता था अगर सब चीज़ें सही रहती। खैर जो भी हुआ, आपके पास एक सेकंड चांस है। हमने स्टडी मटेरियल को अपडेट किया है। इस बार रिकॉर्डेड क्लासेस का भी फीचर हमने कुछ सोच समझ के ऐड किया है। रिकॉर्डेड क्लासेस का फीचर ऐड करना समय की मांग है, क्योंकि जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, जो कंसेप्ट पूछे जा रहे हैं, जैसे महात्मा गांधी वाला जो क्वेश्चन देखें मिलिटेंसी से संबंधित जो पूछा था, इसमें कंसेप्ट बिल्डिंग की ज़रूरत है। असर्शन रीजन रीजन वाले जो क्वेश्चन बन रहे हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस में यही फोकस किया गया है कि असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकें, चीज़ों को डेप्थ में समझें, उनकी इंसाइट गैदर करें। असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन डायरेक्टली बुक से नहीं होते हैं कभी भी। बुक से असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन आयोग नहीं बनाता। आयोग के फ्रेश क्वेश्चन होते हैं असर्शन रीजन वाले, कथन कारण वाले सवाल करने के लिए आपको कॉन्सेप्ट बिल्डअप जरूरी है। कॉन्सेप्ट बिल्डअप का मतलब ये है कि मान लीजिए आप मेडिवल में पढ़ रहे हैं, तो मेडिवल में आप इक्तादारी पढ़े, इक्तादारी सिस्टम पढ़े, और फिर आपने मनसबदारी सिस्टम मुगल पीरियड की पढ़ी और जागीरदारी सिस्टम पढ़ी, जागीरदारी और इजरादारी पढ़ी आपने रेवेन्यू से संबंधित, रैयतवाड़ी आपने पढ़ा। तो इनमें क्या क्या महीन अंतर होते हैं, कौन किस भूमि का मालिक बनता है, जैसे नायंकार सिस्टम आपने विजयनगर में पढ़ा, तो इन सब में आपस में क्या समानताएं या डिफरेंसेस हैं, आजकल इससे संबंधित सवाल बना दे रहे हैं। समझ रहे हैं आप? मतलब पूरा सिलेबस से संबंधित आप सवाल एक पूछा जा रहा है। पहले ऐसा नहीं, ऐसा होता था कि ये फला टॉपिक से ये वाला सवाल है, ये टॉपिक से ये वाला सवाल है। अब टॉपिक वगैरह कुछ नहीं, पूरे सिलेबस से सवाल पूछे जा रहे हैं। आप कई सारे प्रश्न ऐसे देखेंगे कि उसमें एंशिएंट मेडिवल का क्वेश्चन मिला के पूछा है या फिर मॉडर्न और मेडिवल क्वेश्चन मिलाकर पूछा है। जैसे एंशिएंट के जो प्लेसेस थे इस समय के हिसाब से पूछा कि कौन कौन सी प्लेसेस अफगानिस्तान में नहीं है, आप देखेंगे ये पूछा गया था इसी पेपर में।
जिसमें समरकंद, फरगाना वगैरह दिया गया था, उसमें पूछा गया था कि कौन सा अफगानिस्तान में स्थित नहीं है। तो इस तरीके एक सवाल जिसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी को लिंक करके, ज्योग्राफी और एग्रीकल्चर को लिंक करके सवाल पूछे जा रहे हैं। तो इसी वजह से हमने यहाँ बताया कि रिकॉर्डेड क्लासेस भी आप पढ़ें हमारे नोट्स के माध्यम से कि फैक्चुअल, कॉन्सेप्चुअल सभी तरीके के क्वेश्चन कर सकें और पेपर अगर इससे भी टफ आ जाए तब भी आप cut off निकालने की स्थिति में रहें। लगातार हमने प्रूफ यहाँ पे दिखाए। रिकॉर्डेड क्लासेस का फीचर पहले नहीं होता था, लेकिन फिर भी आप इतने सारे क्वेश्चन निकाल सकते थे। cut off से बहुत ज़्यादा का आप कर सकते थे। cut off से इतने नंबर ऊपर कर सकते थे कि अगर एक आधे में आप अनफॉर्चुनेट भी रहे, आयोग ने गलत उत्तर भी मान लिया, तब भी आप cut off से आगे रहें। study for civil services का एकमात्र उद्देश्य आठ नौ वर्षों से है कि जो भी व्यक्ति, जो भी स्टूडेंट हमारे यहाँ पर इनरोल होते हैं, मैक्सिमम लोग यहाँ पर सिलेक्ट हो। ज़ाहिर सी बात है कि सारे लोग नहीं सिलेक्ट हो सकते हैं क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स लिमिटेड होती हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग हमारे यहाँ पर सिलेक्ट होते रहे हैं। लगातार वैकेंसीज की संख्या कम होती जा रही है, लेकिन हमारे सिलेक्शन रेशियो नहीं कम हुए हैं क्योंकि हमने अपने study material को लगातार अपडेट किया है और इसको इस तरीके से अपडेट किया कि आप क्वेश्चन कर सकें। बहुत ही कम बुक्स में साइमन कमीशन के दूसरी बार आने की डेट वगैरह मेंशन थी और साइमन कमीशन ने कहाँ कहाँ पर यात्रा की थी लिखा हुआ था, लेकिन हमारे study material में सारी चीज़ें मौजूद थी। और आप देखें इतनी इन्फॉर्मेशन थी, कोई ऐसा नहीं कि सौ पेजेस में। साइमन कमीशन हमने एक पैराग्राफ में ख़त्म किया था और कई सारी बुक्स में इसमें पूरी डिटेल भी भर रखी है, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ है जो एग्जाम में पूछी गई थी वो नहीं दी हुई थी। तो ये study for civil services को अन्य study material और अन्य कोचिंग संस्थानों से अलग करने का काम करता है। Study material वाले ग्रुप में आपने study material देखा होगा, रीजनिंग का दे दिया गया है, सामान्य बौद्धिक क्षमता यानी रीजनिंग का, और हिंदी का कंप्लीट मटेरियल दे दिया गया है। हिंदी की सिंगल पीडीएफ है। Study material की अगर हम बात करें, बाकी TEST SERIES वगैरह आपके ग्रुप में आएगी और PAID QUIZ group में सात से आठ हज़ार क्वेश्चन ऑलरेडी सामान्य हिंदी के हम लोग करा चुके हैं। डेली बेसिस पर अब तीस क्वेश्चन फिर भी आगे अपलोड होते रहेंगे, ठीक है। तो ये सारा मटेरियल आपको इस तरीके से मिल चुका है। बाकी जो मटेरियल मिलना बाकी है, जीएस से संबंधित सारे सब्जेक्ट के करीब सौ डे वाइज वीडियो क्लासेस आपको मिल गए होंगे ग्रुप में, वीडियोस दिख रहे होंगे आपको। वीडियो क्लासेस के जो क्लास नोट्स हैं वो आपको अभी डेली बेसिस पर मिलते रहेंगे, उसका चार्ट मैं अभी शो कर दे रहा हूँ। रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस सारे एक साथ आपको दे दिए गए हैं, जिससे आपको खोजने में दिक्कत ना हो और आपको वेट ना करना पड़े। तो day day wise class notes जो हैं, जिन पर वीडियो बना हुआ है, वो क्लास नोट्स किस तरीके से मिलेंगे उसका ये चार्ट देख लीजिए आप। दस अगस्त से शुरू होगा क्लास नोट्स मिलना आपको, सुबह दस बजे में आपको मिल जाया करेगा। पहले सामान्य विज्ञान का क्लास नोट्स आएगा, फिर यहाँ पे भारत के इतिहास का, राष्ट्रीय आंदोलन का, फिर भारतीय राजव्यवस्था का, फिर पर्यावरण का, फिर सामान्य विज्ञान का, फिर इतिहास का, फिर राजव्यवस्था का, फिर पर्यावरण का। इस तरीके से आपको क्लास नोट्स देखने को मिलता रहेगा। दस अगस्त से शुरू है, डेली बेसिस पर मिलेंगे। इन सभी के वीडियो लेक्चर ऑलरेडी दे दिए गए हैं, तो आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। वीडियो लेक्चर आप चाहे तो कितने भी देख सकते हैं एक दिन में। क्लास नोट्स जो है डेली बेसिस पर आते रहेंगे और जो है इस तरीके से फाइनली आपको क्लास नोट्स मिलेंगे। लास्ट वाले सत्रह नवंबर को आखिरी मिल जाएगा और सत्रह नवंबर को जब ये क्लास नोट्स आखिरी मिल जाएगा आपको डे वाइज क्लास नोट्स वाला, फिर आपको सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ में मिल जाएंगी, यानी कि हिस्ट्री की पीडीएफ अलग, ज्योग्राफी की अलग, पॉलिटी की अलग, एनवायरनमेंट की अलग और टोटल करंट अफेयर की पीडीएफ हम आपको एक दिसंबर को उपलब्ध कराएंगे, जिसमें टोटल करंट अफेयर जितना भी आपको स्टडी करना होगा वो एक साथ दिया रहेगा। अभी करंट अफेयर कितना स्टडी करना है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर आपको दिसंबर 2023 से लेकर जून 2024 तक का दे दिया गया। जुलाई वाली पीडीएफ भी आपको मिल चुकी होगी।
जब तक हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, जुलाई 2024 वाली पीडीएफ भी आपके ग्रुप में आ चुकी होगी। आगे करंट अफेयर आपको मिलते रहेंगे। अगस्त का आपको स्टडी करना है इसके आगे, सितंबर का स्टडी करना है और अक्टूबर का स्टडी करना है और नवंबर का स्टडी करना है। दिसंबर में हम कोशिश करेंगे पाँच दिसंबर तक का करंट अफेयर आपको उपलब्ध करा दें, क्योंकि कई बार उन्नीस सत्रह दिवस पहले की भी न्यूज़ पूछ ली जाती है ज़रूरी वाली। तो पाँच दिसंबर तक का करंट अफेयर 2024 का आपको तैयार करना है। हम आपको नवंबर तक का उपलब्ध करा देंगे मंथ वाइज। पाँच दिसंबर, एक से पाँच दिसंबर की न्यूज़ का अलग से मिल जाएगा आपको, और करीब जो है पाँच दिसंबर या छः दिसंबर को टोटल पीडीएफ आपको मिल जाएगी। एक ही पीडीएफ में करके जितना भी करंट अफेयर रिवीजन आपको करना जरूरी होगा वो आपको ग्रुप में मिल जाएगा। लेकिन अभी के लिए मंथली करंट अफेयर की पीडीएफ जरूर पढ़ते रहें। इसका वीडियो लेक्चर जो है इसको हम लोग PAID QUIZ ग्रुप में आपके डाल देते हैं। अगर यूट्यूब पर नहीं फ्री होता है तो वहाँ पर भी आपको मिल जाता है। उत्तर प्रदेश करंट अफेयर आपको जुलाई 2023 से लेकर तैयार करना है, क्योंकि डेढ़ साल पहले तक का उत्तर प्रदेश करंट अफेयर आ जाता है एग्जाम में। तो जुलाई 2023 से लेकर जून 2024 तक का एक साथ दे दिया गया है। आगे का इसी आपके study material पेड ग्रुप में मिलता रहेगा। वीडियो क्लासेस हमने लगभग सारी आपको एक साथ दे दी गई हैं। कुछ एक वीडियो क्लासेस जो जरूरी इंपॉर्टेंट रिवीजन वाली होंगी वो पोस्ट की जाएगी ग्रुप में। अदरवाइज सब्जेक्ट वाइज सारे रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल चुकी हैं। अगर रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस में कोई अपडेट या करेक्शन होता है तो उसका वीडियो बना करके हम PAID QUIZ ग्रुप में डाल देंगे। सारे डे वाइज क्लासेस के जो क्लास नोट्स आपके ग्रुप में आ जाएंगे, जो हमने चार्ट दिखाया, उसके बाद आपको सब्जेक्ट वाइज कंपाइलेशन मिल जाएगी। ये पहले नहीं मिलेगी, ध्यान रखिएगा। सब्जेक्ट वाइज कंपाइलेशन पीडीएफ सारे रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस के क्लास नोट्स अपलोड अपलोड होने के बाद मिलेगी 19 नवंबर के बाद। study for civil services की TEST SERIES की बात करें तो जो लोग फुल पेड ग्रुप में आए हैं या फिर ओनली TEST SERIES वाले ग्रुप में आए हैं या फिर study material TEST SERIES वाले ग्रुप में आए हैं, जहाँ जहाँ पर भी TEST SERIES का कमिटमेंट है तो आपको TEST SERIES मिलेगी। Latest TREND,पैटर्न के हिसाब से Latest TREND हम लोग किसको मान रहे हैं, जो फेब में पेपर हुआ था उसके अनुरूप यहाँ पर TEST SERIES मिलेगी। हमारी TEST SERIES में PYQ इधर उधर करके नहीं बनाया जाता। जैसे पूरे मार्केट में आप TREND देख, देखेंगे कि सिर्फ PYQ पिछले पुराने सालों के 10-15 वर्षों के लेकर के उसकी नंबरिंग चेंज करके ऑप्शन ऊपर नीचे दाएं बाएं करके TEST SERIES बनाई जाती है। उसका लाभ आपको कई बार नहीं मिलता है। PYQ आप अलग से पढ़ सकते हैं, हमने कंपाइलेशन दिया है और वहाँ पर एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। TEST SERIES हमारी ओरिजिनल होती है। जब भी study for civil services का आर ओ आर ओ, चाहे प्रीलिम्स का चाहे मेंस का ग्रुप शुरू हो, हुआ होगा पास्ट में भी, हमेशा ही study for civil services की test series team fresh question यहाँ पे ड्राफ्ट करती है। Latest करंट अफेयर से लिंक करते हुए उसको नए क्वेश्चन हमेशा ड्राफ्ट किए जाते हैं। study for civil services के पेड ग्रुप्स की किसी भी TEST SERIES में आप पुराने क्वेश्चन नहीं पाएंगे। कुछ एक फैक्ट जो पुराने सालों में कई बार रिपीट होते हैं वह आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन वह भी कॉपी नहीं किए जाते हैं पुराने सालों के पेपर से।
मिनिमम छियालीस TEST SERIES का हमारा कमिटमेंट है। दस जीएस के फुल लेंथ टेस्ट इसमें कराए जाएंगे जिसमें एक सौ चालीस प्रश्न होते हैं, जैसा फेब में पेपर आया था। दस सामान्य हिंदी के फुल लेंथ टेस्ट कराए जाएंगे साठ प्रश्नों वाले, और दस जीएस के सेक्शन वाइज टेस्ट कराए जाएंगे, हर टेस्ट में पचास प्रश्न होते हैं। दस यहाँ पे सामान्य हिंदी के सेक्शनल टेस्ट होंगे।
जिसमें एक एक टॉपिक से संबंधित पचास प्रश्न होंगे। दस रीजनिंग के टेस्ट कराए जाएंगे, हर टेस्ट में पचास प्रश्न होंगे। तो रीजनिंग के लिए study material मतलब जो ज़्यादातर क्वेश्चंस दिए गए हैं आपको, उसके साथ ये TEST SERIES लगाएंगे और तो रीजनिंग में आपको काफ़ी लाभ यहाँ पे पहुंचेगा। रीजनिंग कई सारे क्वेश्चन हम और भी आगे अपलोड करेंगे। TEST SERIES वाले रीजनिंग क्वेश्चन जरूर लगाइएगा क्योंकि ये उसी के अनुरूप हैं जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं।
तो इतना यहाँ पर रीजनिंग के लिए तैयारी काफ़ी होगी। अलग से बहुत ज़्यादा इसमें देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। रीजनिंग में आप टाइम डेडिकेट करिए, लास्ट में प्रैक्टिस जरूर करके जाइए, लेकिन डेली जो है रीजनिंग मेरे हिसाब से R O R O level की अब देखने की जरूरत नहीं है। दो चार टफ क्वेश्चन निश्चित तौर पर आते हैं, लेकिन maximum question eighty percent question अभी भी प्रीवियस ईयर पेपर के अनुरूप रहते हैं एटलीस्ट रीजनिंग में। प्रैक्टिस की अगर हम बात करें तो ऑफिशियल सिलेबस और लेटेस्ट TREND,पैटर्न के हिसाब से बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग अपलोड कर चुके हैं, क्योंकि फरवरी में पेपर कैंसिल होने के बाद रद्द होने के बाद परीक्षा हमने तुरंत ही क्विज ग्रुप शुरू कर दिया था, लगातार उसमें हमने क्वेश्चंस कराना शुरू कर दिया था। तो काफ़ी सारे क्वेश्चन जीएस हिंदी के ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं उसमें। अब जीएस के यहाँ पर जो प्रश्न कराए जाएंगे वो कठिन स्तर के और ट्रिकी वाले क्वेश्चन यहाँ पे कराए जाएंगे, कठिन स्तर वाले प्रश्न यहाँ पे कराए जाएंगे। जैसा फेब में पेपर आया था असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन, मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, जैसा पेपर आया था फेब मंथ वाला वैसा ही हम लोग यहाँ पे कराने की अब कोशिश करेंगे। तो जीएस के प्रश्नों की संख्या अब डेली बेसिस कर, कर डेली बेसिस पर करीब तीस की रहेगी, मिनिमम तीस रहेगी। समान हिंदी के हम ऑलरेडी छः सात हज़ार क्वेश्चन करा चुके हैं, तो अब डेली तीस प्रश्न यहाँ पर समान हिंदी के पोस्ट किए जाएंगे और परीक्षा से दो महीने पहले लगभग इन प्रश्नों की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी यहाँ पे होगी। वैसे ही हम बहुत सारे करा चुके हैं, वो ऑलरेडी बेनिफिशियल है, लेकिन परीक्षा से पहले जो कठिन स्तर के प्रश्न होते हैं, जो ट्रिकी वाले क्वेश्चन होते हैं या फिर जो अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन कई बार होते हैं एग्जाम में, उनके लिए आपको प्रिपेयर किया जाएगा एग्जाम से कुछ दिवस पहले। एटलीस्ट मतलब ये आप मान के चलिए कि नवंबर से हम लोग ये कठिन वाले प्रश्न कराना शुरू कर देंगे, लेकिन अभी जितने प्रश्न अपलोड हो चुके हैं उनको लगाना आपके लिए ज़रूरी है। Study for civil services का आर ओ आर ओ प्रारंभिक परीक्षा री एग्जाम के लिए आपका PAID QUIZ group है। इसमें इस तरीके से क्वेश्चन आपको करना है, देखिएगा। जैसे इसमें सवाल पूछा गया कि बैंकिंग, बीमा, शिक्षा, चिकित्सा और पर्यटन अर्थव्यवस्था किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि तृतीय क्षेत्र यानी टर्सरी सेक्टर में आते हैं। हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, टर्सरी सेक्टर। जैसे one of the following is not correctly matched, Haridas Jayanti Mela Nidhivan Vrindavan, Mudiya Puno Mela Govardhan, Mathura Dewa Sharif Mela Bahraich और श्रंगीरा श्रृंगी रामपुर मेला फर्रुखाबाद। कौन सही सुमेलित नहीं, तो मान लीजिए हम यहाँ पर सी चूज करते हैं तो ये यहाँ पे सही हो गया। यहाँ पे बल्ब दिया हुआ है देवा शरीफ बाराबंकी यहाँ पे दिया हुआ है, सो इस तरीके से है ये। मान लीजिए हम कोई गलत उत्तर चूज करते हैं जानबूझ करके। संविधान के मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों, आदिवासियों और बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे, इसमें हम मान लीजिए चूज करते हैं यहाँ पे सी, तो ये हमारा गलत उत्तर हो गया। अब गलत उत्तर हमने दिया तो यहाँ पर देखिए रेड क्रॉस लग गया, रेड क्रॉस यहाँ पे लग गया, यानी कि मेरा दिया हुआ उत्तर रॉन्ग है। और सही उत्तर क्या है, जहाँ पे ये टिक मार्क लगा हुआ है, ये सूक्ष्म सा व्हाइट टिक मार्क लगा हुआ है। बैकग्राउंड कुछ भी हो, मान लीजिए यहाँ पर ब्लू दिख रहा है आपके टैब में, मतलब आपके टेलीग्राम में हो सकता है ये दिया हो किसी और कलर से, लेकिन यहाँ पे व्हाइट टिक जो है ये आपके सही उत्तर होता है। व्हाइट टिक मार्क ये सही उत्तर डिनोट करेगा आपको। इस तरीके से आपको करना है। प्रथम क्वेश्चन पे आपको जाना है तो आपके पिंड मैसेज में, जैसे फोन में अगर देखेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से बीच में आपको हल्का सा टैप करना है, यानी टच करना है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे टच करेंगे तो ये पूरा यहाँ पे डे वाइज क्विज की लिंक आ गई है। मान लीजिए आपको सामान्य हिंदी का डे वन का क्विज लगाना है तो इस लिंक पे आ जाएँगे। सामान्य हिंदी का डे टू का क्विज लगाना है तो इस लिंक पर जीके का आपको क्विज लगाना है, जीएस का तो डे टू पर आ जाएँगे इस तरीके से। मान लीजिए मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए हम इस पर आ गए जीएस के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन डे टू। इस तरीके से आप इसको सॉल्व करना शुरू कर सकते हैं। सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पे लगा लीजिएगा, इसका बहुत लाभ आपको मिलेगा। लास्ट टाइम भी हमने PAID QUIZ ग्रुप चलाया था और उससे बहुत लाभ यहाँ पर जीएस और हिंदी के प्रश्नों के लिए स्टूडेंट्स को मिला था। हिंदी के प्रश्न मैं आपको बताऊँ, हिंदी में साठ प्रश्न आते हैं, दो प्रश्न डाउटफुल थे, पूरे के पूरे अट्ठावन प्रश्न हमारे PAID QUIZ ग्रुप और हमारे हिंदी के स्टडी मटेरियल से आ गए थे। पेपर लीक होने के कारण हम अपनी TEST SERIES का एनालिसिस नहीं कर पाए थे, ठीक है, अन्य चीज़ों में व्यस्त होने के कारण, और चूँकि उसका लाभ भी ना मिलता आपको अगर हम एनालिसिस करते, इस वजह से हमने TEST SERIES का एनालिसिस ही नहीं किया था। लेकिन पूरे के पूरे अट्ठावन क्वेश्चन किए जा सकते थे हिंदी के स्टडी मटेरियल से और PAID QUIZ ग्रुप से। PAID QUIZ ग्रुप में कराए गए हिंदी क्वेश्चन से और हिंदी के स्टडी मटेरियल से इतने क्वेश्चन सही निकाले जा सकते थे। टोटल मिलाकर के 151 क्वेश्चन आप हमारे स्टडी मटेरियल से और प्रैक्टिस रिसोर्सेज से निकाल सकते थे जो पेपर कैंसिल हुआ उसमें। बहुत दुर्भाग्य की बात है, फिर से आपको पेपर देना पड़ेगा, लेकिन जो लोग भी आश्वस्त हैं पेपर के लिए या फिर पिछली बार जो लोग नहीं अपीयर हो पाए थे कायदे से या फिर जिनका अच्छा पेपर नहीं हुआ था, आपके लिए सेकंड चांस है। आप अच्छे से प्रिपेयर करके study for civil services के PAID ग्रुप में आकर के पूरी तैयारी अपनी कर सकते हैं। सिलेक्शन वाली तैयारी, एग्जाम की डिमांड पूरी करने वाली तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। क्लास नोट्स के साथ जो हमने रिकॉर्डेड क्लासेस ऐड किया है, रिकॉर्डेड क्लासेस बहुत बड़ी नहीं होगी, ऐसा नहीं होगा कि हमें एक टॉपिक को दो दो तीन तीन घंटे खींचेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। रिकॉर्डेड क्लास बहुत हद तक सामग्री केंद्रित होगी, यानी कि कंटेंट फोकस्ड होगी, जिसमें आपको एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में अच्छा तरीके से कंटेंट को समझा दिया जाए। जो बारीकियाँ हैं, जो तथ्य हैं, जिन पर फोकस करना चाहिए आपको पढ़ाई के दौरान उनको समझा दिया जाएगा। कई सारी अवधारणाएँ यानी कि कॉन्सेप्ट होते हैं, जैसे अगर साइंस पढ़ रहे हैं तो जैसे उदाहरण के तौर पर आर्किमिडीज प्रिंसिपल, उसका उपयोग क्या होता है हमारी डेली लाइफ में, विभिन्न जो साइंस के कॉन्सेप्ट होते हैं उनका उपयोग क्या होता है, डीएनए क्या है, जीन क्या है, ये सब, और उद्योग से संबंधित जो चीज़ें होती हैं ज्योग्राफी में, ये सब समझाने पर फोकस किया जाएगा। इसमें हम लाइव इसीलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि लाइव क्लास बहुत लंबा फिर टाइम फ्रेम हो जाता है, उसमें स्टूडेंट डाउट भी पूछ रहा है अपने, कई बार कनेक्शन का इशू होता है, तो डेली रिकॉर्डेड क्लासेस के फॉर्म में आपके कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाएँगे, फिर उन्हीं क्लास नोट्स को आप रिवाइज कर सकते हैं। मतलब जो भी डेली रिकॉर्डेड क्लासेस में दिखाया जाएगा कंटेंट यानी पाठ्य सामग्री, वही आपको क्लास नोट्स फॉर्म में प्रिंटेबल फॉर्मेट में भी मिल जा रही है। तो दो तरफा आप रिवीजन कर सकते हैं, एक तो डेली रिकॉर्डेड क्लासेस सुनते समय, देखते समय, उसको स्टडी करते समय, और एक जब आप रिवाइज करेंगे क्लास नोट्स से। और यहाँ पर यह भी सुविधा है, ऐसा नहीं है कि एक बार ही आपके पास मौका है डेली क्लास देखना है या क्लास नोट्स के माध्यम से ही, आप दोनों में से आ, किसी भी फॉर्मेट का डाउट, यानी कि क्लास नोट्स में अगर कोई डाउट है, डेली क्लास में कोई चीज़ नहीं समझ पाए हैं, तो डाउट क्लियरेंस का ग्रुप है, उसमें एजुकेटर है, आप उसमें पूछ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है कि हमें ये चीज़ नहीं समझ में आई रिकॉर्डेड क्लास में, या फिर ये क्लास नोट्स में जो ये अवधारणा है ये नहीं समझ में आई, ये तथ्य नहीं समझ में आया, तो आप उसमें डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में तो पूछ ही सकते हैं। विषय वस्तु को समझाने पर इसमें बल दिया जाएगा। जो कुछ चीज़ें जैसे तथ्यात्मक है जो आपको याद करनी पड़ती हैं, कुछ वैल्यूज़ आपको याद करनी पड़ती हैं, कुछ आंकड़े आपको तैयार करने पड़ते हैं, उनमें आपको समझाया जाएगा किस तरीके से तैयार कर, कर, कर सकते हैं, आप क्या टेक्निक अपना सकते हैं।
और हमेशा ही जो तथ्यात्मक तैयारी है वो छात्र को ही करनी पड़ती है। तो जो हमारी रिकॉर्डेड क्लासेस हैं उसमें पाठ्य सामग्री को समझाने पर बल दिया जाएगा और तथ्यात्मक जानकारी को कैसे अच्छे तरीके से स्मरण रख सकते हैं उन टेक्निक्स पर फोकस किया जाएगा। डेली छः से सात घंटे का ये रफ टाइम प्लान आप बना सकते हैं, चाहे क्लास वाइज पढ़िए चाहे सब्जेक्ट वाइज। सब्जेक्ट वाइज आप पढ़ सकते हैं। क्लास खत्म होने के बाद क्लास नोट्स जब सारे अपलोड हो जाएंगे और क्लास वाइज लेक्चर आपके मिल जाएंगे रिकॉर्डेड क्लासेस के फॉर्म में। उसके बाद आप सब्जेक्ट वाइज रिवीजन शुरू कर सकते हैं। क्लास वाइज किस तरीके से पढ़ सकते हैं डेली छः सात घंटे में, इसको एक बार देख लेते हैं। डेली क्लास के जो नोट्स मिलेंगे उसके रिवीजन के लिए हम दो घंटे यहाँ पर टाइम मान रहे हैं। अगर आपने एक बार वीडियो लेक्चर देख लिया, वीडियो लेक्चर करीब एक, एक आवर का हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं, एक घंटे का, एक घंटे का वीडियो लेक्चर हो गया और रिकॉर्डेड क्लास जो है और डेली क्लास के नोट्स पढ़ने में आप अगर तीन घंटे व्यतीत करेंगे तो पूरे टॉपिक की क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। बस ये करना होगा कि उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस आपकी PAID QUIZ में लगातार चल रही है। प्रैक्टिस जो है वो क्लास वाइज नहीं होगी, एक बात समझिएगा, प्रैक्टिस ओवरऑल सिलेबस के हिसाब से हो रही है। तो आप चाहें तो क्विज ग्रुप बाद में अटेम्प्ट कर सकते हैं, मतलब क्विज के क्वेश्चंस बाद में कर सकते हैं जब आप बीस क्लास, तीस क्लास, चालीस क्लास देख चुके हों। तो डेली क्लास के नोट्स के रिवीजन के लिए दो घंटे और डेली क्लास देखने के लिए एक घंटे करीब, रीजनिंग प्रैक्टिस के लिए करीब तीस मिनट निकालिए और हिंदी पढ़ने के लिए करीब पैंतालीस मिनट निकालिए। और हिंदी केवल और केवल study for civil services के नोट्स से ही पढ़िएगा जो पीडीएफ आपको दी गई है। करंट अफेयर पढ़ने के लिए तीस मिनट मान के चलते हैं और बाकी टाइम यहाँ पर रिवीजन और क्विज प्रैक्टिस करिए, PYQ प्रैक्टिस करिए और जब TEST SERIES आ जाएगी तो TEST SERIES प्रैक्टिस करिए। ये एक रफ टाइम प्लान यहाँ पर है। इतना लगभग आपको सब्जेक्ट वाइज डिवीजन करना चाहिए। अगर आपको लगता है कहीं पर घटाना बढ़ाना है तो आप अपनी सुविधा के हिसाब से, समझ के हिसाब से अपने डेली शेड्यूल में परिवर्तन कर सकते हैं। RO ARO का जो एग्ज़ाम है, जिस हिसाब का एग्ज़ाम होता है, जीएस वाला का अगर हम बात करें बेसिकली, तो विषय वस्तु से ये सब पूछा जाता है, जैसे आपने देखा होगा पेपर में भी कि कहाँ पे आ, क्या है, कब हुआ था कोई इवेंट, इतिहास में कब क्या हुआ था, उसको कार्यक्रम में लगा दीजिए। जैसे इतिहास में पूछा गया कि सामन कमीशन भारत क्या दो बार आया था, किस डेट से लेकर किस डेट तक आया था, और जो अमृतसर की संधि हुई थी उसकी डिटेल पूछी गई, अन्य संबंधित जानकारी तथ्य कई बार पूछ लेते हैं। एक ही तरीके के इवेंट में कई तथ्य पूछ लेते हैं, उसमें बता बताना होता है कौन सा सही है कौन सा नहीं सही है। ऐसे ही भूगोल में और बाकी सब्जेक्ट में कथन और कारण वाले प्रश्न इस बार कई सारे बने थे। कथन कारण वाले इतने प्रश्न पहले नहीं बना करते थे अगर आपको याद हो, लेकिन अब क्यों और कैसे पर बहुत फोकस किया जा रहा है विषय वस्तु में। कथन कारण वाले प्रश्न इसमें बन रहे हैं, स्टेटमेंट और रीज़न वाले, असर्शन रीज़न वाले हम लोग कह सकते हैं। इसमें कोई चीज़ हुई है ये तो पता हो, होना ही चाहिए आपको, क्यों हुई है, क्या उसके पीछे बैकग्राउंड रहा होगा, आफ्टर मैथ उसका क्या है, इस पर भी विचार करना है। इनमें से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा नहीं सही है, तो यानी कि जो टैबुलर जानकारी, जैसे कंट्री कैपिटल से दो सवाल इसमें आए थे, हिस्ट्री ज्योग्राफी मिक्स करके दो प्रश्न इसमें आए थे। टैबुलर जानकारी जो कई सारी लिस्टिंग हम लोग बोलते हैं वो आपको तैयार करनी पड़ती है इसमें, तो लिस्टिंग भी यहाँ पर भरपूर दी जाएगी। जैसे लोकल विंड, स्थानीय पवन, इस बार जो पुनर्परीक्षा होगी उसमें एक प्रश्न अपेक्षित है ही, आप मार्क कर लीजिए कि वो तो पढ़ना ही पढ़ना है। तो इस तरीके की टेबल्स आपको हमारे क्लास नोट्स में मिलेगी।
तो विषय वस्तु से इसी प्रकार के प्रश्न आपके पूछे जाएँगे। क्या है, कहाँ है, कब है, क्यों है, अन्य संबंधित जानकारी, उससे संबंधित तथ्य और क्यों और कैसे है और इनमें से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा नहीं सुमेलित है, ये वाला। ऐसे ही प्रश्न आपके बनते हैं। जो लोग पहली बार तैयारी करते हैं उन्हें लगता है कि ये सब कैसे तैयार होगा, इतनी सारी डेट्स हैं ज्योग्राफी में, इतने सारे अवधारणाएँ हैं, मतलब इतनी सारी डेट्स हैं हिस्ट्री में, एनवायरनमेंट में भी डेट्स हैं, ज्योग्राफी में, स्कीम्स में इतनी सारी डेट्स हैं, प्लस कई सारे कॉन्सेप्ट हैं, फैक्ट हैं कई सारे अलग अलग जो है सिलेबस के टॉपिक्स के। तो ये तथ्य कैसे तैयार होंगे? तो तथ्य वैसे ही तैयार होते हैं जैसे हमने बताया कि आपको जैसे हमने क्लास दी, पहले रिकॉर्डेड क्लास देखी और फिर क्लास नोट्स यहाँ पर पढ़े, क्लास नोट्स की रीडिंग की और फिर प्रैक्टिस आप कर रहे हैं लगातार, PAID QUIZ से प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका लाभ मिल रहा है, TEST SERIES से प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका लाभ मिल रहा है, PYQ देख रहे हैं उससे समझ बना रहे हैं और जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आ रहा है फिर क्लास नोट्स का आपने एक बार रिवीजन किया। रिवीजन किससे करना है? रिवीजन क्लास नोट्स से करिएगा, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लासेस से रिवीजन मेरे हिसाब से उतना सही नहीं रहेगा जितना क्लास नोट्स से आप बार बार कोई चीज़ पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा जो आ, कह सकते हैं सिस्टम है, इसी से लोग अपना एग्जाम क्लियर करते हैं और इसी से आगे भी क्लियर करेंगे, इसी से आपको भी करना है। तो प्रैक्टिस यहाँ पे बहुत रिलेवेंट होती है जब भी वस्तुनिष्ठ पेपर होता है। कंटेंट हम आपको दे रहे हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस भी अब आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी। इसकी मल्टीपल टाइम्स रिवीजन स्टूडेंट को करना है। मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करने में भी स्टूडेंट का ही यहाँ पर मेन योगदान रहता है। कोई भी इंस्टीट्यूट आपकी हेल्प मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करने में नहीं कर सकता है। इस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आते हैं ये हम Latest ही देख पाएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है 2023 का जो पेपर 11 February 2024 को हुआ था, इससे पहले वाला नहीं देखेंगे क्योंकि Latest TREND इसी से पता चल रहा है। History, geography, polity, economy, science, environment, reasoning, current affair और बाकी जितने भी टॉपिक्स होते हैं उनसे प्रश्न आए थे। हमेशा की तरह भूगोल से ज़्यादा प्रश्न इसमें आए थे। भूगोल से प्रश्न आने का एक कारण भी है क्योंकि जो व्यापार वाणिज्य है कई बार भूगोल से लिंक करके आजकल आयोग नए तरीके के प्रश्न बना रहा है। आप खुद ही देखेंगे व्यापार वाणिज्य और भूगोल को मिला करके, कृषि को मिला करके चार पाँच छः तक प्रश्न इसमें देखे गए थे। मिट्टी कैसे कृषि से लिंक है, प्रौद्योगिकी और कृषि और पर्यावरण आपस में क्या अन्य आश्रित संबंध रखते हैं, इनसे प्रश्न बन रहे हैं। तो जाहिर सी बात है भूगोल का वेटेज ज़्यादा आ जाता है क्योंकि इसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी भी आती है, इंडियन ज्योग्राफी भी आती है, फिजिकल ज्योग्राफी भी आती है, ह्यूमन ज्योग्राफी भी आती है, आर ओ आर ओ में ज्योग्राफी अच्छी खासी आती है। हिस्ट्री के भी अठारह प्रश्न इसमें आए थे, एंशिएंट मिडवल मॉडर्न सब कुछ इसमें आया था। यूपी जीके यूपी करंट का वेटेज लगातार बढ़ रहा है। यूपी जीके यूपी करंट से ग्यारह प्रश्न इसमें आए थे, इस बार जीके से ज़्यादा आया था, कई बार यूपी करंट भी आ सकता है। तो ये पैटर्न है यहाँ पे। करंट अफेयर से प्योरली अठारह सवाल नेशनल इंटरनेशनल वाले से आए थे, विविध से इस बार बारह प्रश्न इस बार बने थे। एनवायरनमेंट से एक ही प्रश्न इसमें आया था, आपकी बार एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रश्न हो सकते हैं तो साइंस के वेटेज थोड़ा सा घट जाएगा, कह सकते हैं प्रश्नों की संख्या घट सकती है। आर्ट कल्चर से भी चार प्रश्न इसमें आए थे। तो ये Latest TREND है आर ओ आर ओ का, इसी के अराउंड आपको मिलेगा। ऐसा हो सकता है कि जब पुनर्परीक्षा होगी भूगोल से प्रश्न रह जाए उन्नीस और छः प्रश्न इधर उधर शिफ्ट हो जाएंगे, कहीं जो है पर्यावरण में शिफ्ट होगा, कहीं साइंस में, विज्ञान में, कहीं करंट अफेयर में, कहीं यूपी जीके में।
हिंदी प्लस जीएस में आपका आइडियल स्कोर क्या होना चाहिए? cut off से पार जाना हमारा लक्ष्य, तभी मेंस लिख पाएंगे। प्रीवियस ईयर का cut off यहाँ पर लिख रखा है हमने, लेकिन अब ज़्यादा कोई इसका महत्व नहीं रह गया है। लास्ट टाइम cut off 2016 री एग्जाम का आया था, जो एग्जाम 2020 में वो था सितंबर में, तो एक सौ उनतीस cut off यहाँ पर यूआर के लिए गया था, आरओ पोस्ट के लिए। पेपर उस समय ईजी मॉडरेट टाइप का था। अब पेपर कैसा हो रहा है? पेपर आपने देखा मॉडरेट टू डिफिकल्ट साइड पूछा गया जीएस वाला, और ईजी मॉडरेट टाइप पूछा गया है हिंदी वाला। तो हिंदी में तो आप पचपन प्लस ला सकते हैं। हमारा study material पढ़ करके, PAID QUIZ Follow करके, TEST SERIES लगा करके पचपन सत्तावन नंबर आप ला सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत लगेगी, लेकिन पेपर करते समय आसानी महसूस करते हैं आप, और काफ़ी लोग लाए भी हैं। जीएस का जो है वही गेम चेंजर अब साबित हो रहा है। जीएस में 140 प्रश्नों में करीब 15 रीजनिंग के, 14-15 रीजनिंग के होते हैं। आपको कम से कम यहाँ पर टारगेट रखना होता है 70 सही प्रश्नों का। 70 सही प्रश्न भी आप निकाल ले गए तो आप यूआर में cut off क्लियर कर लेंगे, बशर्ते आप यहाँ पर 55 लाए हो। इतना ही यहाँ पर cut off मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और अभी जो एग्जाम हुआ है इसका अगर cut off आया होता तो यूआर का 115, 120, 122 से ज़्यादा cut off ना गया होता। तो यही हम मान करके चल रहे हैं कि 70 आप करीब टारगेट रखिए, और मॉडरेट डिफिकल्ट पेपर में 70 टारगेट रहेगा, 70 से 75 मार्क्स आप कोशिश करें कि इसमें लाएं, नेगेटिव मार्किंग हटा करके, क्योंकि वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग भी है, ये ध्यान रखना है हमेशा ही। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग में 70 से 75 सही प्रश्न आपको जीएस में निकालने का टारगेट रखना है। और हिंदी का जिस हिसाब का पेपर आ रहा है आपको 55 प्लस इसमें इंश्योर करना ही करना है, क्योंकि एक दो सवाल तो डिस्प्यूटेड वाले होते हैं, 55 प्लस यहाँ पर स्कोर करने का आपको टारगेट रखना चाहिए। कुछ फाइनल गाइडलाइंस यहाँ पर सुन लीजिए एक बार। Study for civil services का ही कंटेंट आपको तैयार करना है। मैं स्पष्ट तौर पर बता दूं, क्योंकि बार बार डाउट आते हैं कि क्या हमें जो मार्केट में PYQ कंपाइलेशन आ रही है उनको लेने की ज़रूरत है, क्या समान हिंदी के लिए फला बुक लेने की ज़रूरत है, क्या फला TEST SERIES या मैगजीन लेने की ज़रूरत है, तो उत्तर है नहीं। जो भी कंटेंट यहाँ पर आपको दिया जाएगा क्लास नोट्स के माध्यम से, डेली रिकॉर्डेड लेक्चर्स के माध्यम से और पेड कुछ TEST SERIES के माध्यम से, और जो कुछ अलग गाइडेंस भी हम लोग कई बार देते हैं वॉइस मैसेज के माध्यम से या फिर कई बार लाइव भी हम लोग करते हैं, तो इस तरीके से आपको सब कुछ यहीं पर मिल जाएगा। वन स्टॉप डेस्टिनेशन में study for civil services का ग्रुप होता है। वन स्टॉप डेस्टिनेशन सिर्फ कहने के लिए नहीं है, यह बात जो है लागू भी करते हैं हम लोग कि जो यहाँ पे दिया गया है वही आपको स्टडी करना है और उसी से आपका cut off क्लियर होगा। सभी सब्जेक्ट के लिए आपको तैयारी करनी पड़ेगी। कोई ऐसे दो सब्जेक्ट तीन सब्जेक्ट हम नहीं चुन सकते हैं क्योंकि आपने वेटेज देखा। वेटेज इसीलिए दिखाना होता है क्योंकि आप देखिए कि हर टॉपिक से, चाहे आर्ट कल्चर ही हो, चाहे यूपी करंट अफेयर हो, यूपी जीके हो, सबसे कुछ ना कुछ प्रश्न आए हैं। ज्योग्राफी हिस्ट्री से ज़्यादा प्रश्न आते हैं कई बार, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि सिर्फ ज्योग्राफी हिस्ट्री से cut off निकाल लें या फिर सिर्फ इन्वायरमेंट साइंस और पॉलिटी से cut off निकाल दें। इस तरीके से चीज़ नहीं काम करती हैं। आपको ओवरऑल सिलेबस तैयार करना होगा। ओवरऑल सिलेबस तैयार करने के लिए आपको काफ़ी समय भी मिल गया है। Study for civil services के प्रैक्टिस रिसोर्सेज को Follow करिए, क्योंकि फ्रेश क्वेश्चंस आपको यहीं पर मिलते हैं। TEST SERIES आप देखिए, हर बार फ्रेश TEST SERIES बनाई जाती है। PAID QUIZ के क्वेश्चन भी PYQ से इंस्पायर्ड है, लेकिन केवल PYQ नहीं है। PYQ के जरूरी वाले प्रश्न PAID QUIZ में आपको कराए जाते हैं, लेकिन हमारा PAID QUIZ जो है कह सकते हैं रिसोर्स इंटेंसिव होता है और आपको डिलीजेंटली तैयार करता है, आपको तैयार करता है एग्जाम के लिए। ठीक है, सिर्फ PYQ हम लोग नहीं देते हैं PAID QUIZ में, इस वजह से PAID QUIZ को लगातार Follow करते रहिएगा। PAID QUIZ से डायरेक्टली आपको एग्जाम में कई बार क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं हर बार। PAID QUIZ का बहुत रेलिवेंस है, TEST SERIES आपको लगानी है। PYQ कंपाइलेशन भी जरूरी है। PYQ कुछ अभी भी तीन चार डायरेक्टली आ जाते हैं, उसका एडवांटेज है। और ओवरऑल सिलेबस तैयार करने में आपको सहूलियत मिलती है। रिकॉर्डेड क्लासेस जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ PYQ इससे सॉल्व करेंगे तो रिकॉर्डेड क्लासेस का ज़्यादा लाभ मिलेगा। PYQ syllabus का एक भाग है, ये पूरा सिलेबस नहीं है। मैं बार बार लिख देता हूँ कि कुछ लोग अभी भी इस मुगालते में है कि PYQ तैयार करके आप एग्जाम निकाल लेंगे, ऐसा नहीं होगा। PYQ syllabus का एक भाग है, सिलेबस तैयार करने में आपको हेल्प करेगा, लेकिन PYQ से cut off नहीं निकल सकता जीएस का। कैंसल्ड पेपर से हमें हमें समझना जरूरी है कि अस्सी पचासी प्रश्न सही करने चाहिए, क्योंकि हिंदी का पेपर हर बार ईजी मॉडरेट टाइप रह जाता है, ईजी टाइप रह जाता है कुल मिलाकर। अगर आप हमारे स्टडी मटेरियल से पढ़ते हैं तो बहुत ईजी टाइप का पेपर हम लोग मानते हैं इसको, जो इस बार हिंदी का आया था। तो यहाँ पर मैंने अस्सी पचासी लिख दिया है, ये इसलिए लिखा है क्योंकि कई बार पेपर बदल भी सकता है। ऐसा हो सकता है पुनर्परीक्षा के प्रश्न थोड़े सरल हों तो आपको अपना एफर्ट बढ़ाना पड़ेगा। जिस हिसाब का पेपर इस बार आया था उसमें आपको सत्तर पचहत्तर सही चाहिए थे, और अगर पेपर थोड़ा सा ईजी साइड रहता है तो अस्सी पचासी आपको चाहिए होंगे। ईजी मॉडरेट टाइप जो लोग पूरा सिलेबस कवर करते हैं वो पेपर के दिन समझ जाते हैं कि आ, हमारा जो है क्या सही आ, स्कोर होना चाहिए या फिर कितना सही अटैम्प्ट होना चाहिए। बाकी इस, इसके लिए गाइडेंस आगे मिलता रहेगा कितना अटैम्प्ट करें, लेकिन अभी आप स्टडी मटेरियल पर फोकस करिए। कैंसिल पेपर समझना होगा कि जीएस मॉडरेट डिफिकल्ट साइड ही आ रहा है लगातार। जब 2021 में भी पेपर हुआ था, थोड़ा सा डिस्प्यूटेड पेपर था वो, प्रश्न थोड़े से गलत पूछ लिए गए थे कई सारे, उसको अगर छोड़ दे तो तब भी मॉडरेट लेवल का था, इस बार भी मॉडरेट टू डिफिकल्ट साइड ही पेपर है। तो आर ओ आर ओ का चाहे पुनर्परीक्षा हो, चाहे एग्जाम मेन्स का हो, चाहे जीएस वाला मेन्स का हो, हिंदी वाला मेन्स का हम लोग देख सकते हैं, ऑब्जेक्टिव वाला, थोड़ा सा कठिन साइड ही एग्जाम रहता है और इसी वजह से cut off थोड़ा सा कम ही रहता है। डेली आपको छः सात घंटे यहाँ पर निकालने हैं। अगले चार पाँच महीने का जो समय मिल गया है, आपने देखा होगा कई बार आपका पेपर अच्छा नहीं होता है और फिर आपको बहुत लंबा वेट करना पड़ जाता है। ग्यारह फेब को जो पेपर हुआ था उसमें अगर आप अच्छा नहीं कर पाए तो एक तरीके से आपको बून मिला है, आपको आ, कह सकते हैं कि दोबारा मौका दिया है ज़िंदगी ने, तो इस तरीके से इसको तैयार करिए। आप छः सात घंटे पढ़ते हुए जो भी स्टडी मटेरियल यहाँ पे दिया गया है उसको तैयार करते हुए cut off निकालने की पूरी कोशिश कर सकते हैं और एक बहुत अच्छा प्रयास कर सकते हैं। पढ़ना आप ही को पड़ेगा, लेकिन डेली क्लास नोट्स तो आपको ग्रुप में से ही मिलेंगे, स्टडी मटेरियल ग्रुप में, और रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेगी। लेकिन जो स्टडी मटेरियल है डेली क्लासेस के फॉर्म में और जो आगे सब्जेक्ट वाइज वो दे दिया जाएगा कंबाइन करके, उसके अलावा भी आप दिए गए नोट्स का शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं चाहे तो। शॉर्ट नोट मेकिंग काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस होती है, अच्छे तरीके से आप चीज़ें लर्न कर पाते हैं कई बार। उसका एक मेथड मैं आपके साथ साझा कर दे रहा हूँ, जो बनाना चाहें वो बना सकते हैं, अदरवाइज क्लास नोट से ही आप रिवाइज करते रह सकते हैं। जैसे सिकल सेल एनीमिया है, काफ़ी चर्चा इसकी हुई थी, वर्ष 2023 से ही होना शुरू हो गया था मिड से, और बजट में भी इसको अनाउंस किया गया था। बजट 2023-24 में सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम सरकार ने अनाउंस किया था। तो इसका क्या सिग्निफिकेंस है, सिकल सेल एनीमिया का उदाहरण क्या है, सिकल सेल एनीमिया हमारी बॉडी में क्या प्रभाव डालती है, उन्मूलन कार्यक्रम का टारगेट क्या है, इसका लक्ष्य क्या है, और कितने राज्यों को इसमें आच्छादित किया जाएगा, सब इसमें आप लिख सकते हैं। वैसे तो ये जो भी है, जो भी स्कीम है या फिर जो भी कॉन्सेप्ट है, उसको नोट्स फॉर्म में कवर किया गया होगा डेली नोट्स में और सब्जेक्ट वाइज में भी किया जाएगा। लेकिन आप अच्छे तरीके से रिवाइज करने के लिए इस तरीके की नोट मेकिंग चाहें तो कर सकते हैं। ये एक प्रोटोटाइप मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कोई भी नोट मेकिंग आपको करनी है, इस तरीके का डायग्राम फॉर्म काफ़ी उचित रहता है लंबे समय तक इसको याद करने के लिए। जैसे सिकल सेल अनीमिया, तो ये क्या होता है सबसे पहले ये आरबीसी डिसऑर्डर है। रेड ब्लड कॉर्पसल्स यानी हमारी लाल रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है। आरबीसी डिसऑर्डर है, आरबीसी के आकार को बेसिकली प्रभावित करता है। आरबीसी का आकार जहां बाई कॉन्केव शेप का होता है, इस डिसऑर्डर के होने पर हो जाता है सिकल यानी दरांती के शेप का, हंसिया के शेप का हो जाता है। तो इससे क्या होता है, इससे बॉडी में प्रभाव ये होता है कि आरबीसी जो जो कि आरबीसी का जो काम है, मूलभूत वर्क जो है ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट अच्छे से नहीं कर पाता है क्योंकि सिकल शेप के जो ये आरबीसी बन जाते हैं ये हमारे कैपिलरीज में फंसने लगते हैं। और इसके भी कई सारे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे oxygen shortage in human body, chest syndrome, swelling in hands and feet. Tribal area और पॉपुलेशन को ज़्यादा प्रभावित करता है sickle cell sickle cell anaemia. तो जो सत्रह राज्य जिन जो फोकस स्टेट हैं सिकल सेल अनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम के सत्रह फोकस स्टेट्स, इनमें ज़्यादातर स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा है। सिकल सेल अनीमिया का टेस्ट कैसे करते हैं? सिकल सेल अनीमिया का टेस्ट कर सकते हैं हम लोग high performance liquid chromatography test से, एचपीएलसी टेस्ट से, फुल ब्लड काउंट टेस्ट से, एचबी इलेक्ट्रोफोरेसिस से और आइसो इलेक्ट्रिक फोकसिंग से। वर्ष दो हज़ार सैंतालीस के पहले एससीडी के उन्मूलन के लिए कार्यक्रम है और इसको अनाउंस किया गया था बजट 2023-24 में। ऑफिशियली कब पीएम मोदी जी ने इसको लागू किया? शहडोल मध्य प्रदेश में कार्यक्रम के दौरान इसको अनाउंस किया गया था एक जुलाई 2023 को। इसमें लक्ष्य क्या है? जीरो से चालीस वर्ष की आयु के सात करोड़ लोगों की स्क्रीनिंग करनी दो फेज में। पहले साल जीरो से अट्ठारह वर्ष के लोगों की स्क्रीनिंग होगी और सेकंड और थर्ड साल में जीरो से चालीस वर्ष तक के सात करोड़ लोगों की स्क्रीनिंग करने का लक्ष्य रखा गया, यानी टेस्ट करने का कि क्या उन्हें वाकई सिकल सेल डिसीज़ है। सिकल सेल डिसीज़ के लिए फोकस स्टेट्स जो हैं उनके नाम ही लिखे हुए हैं। क्या इसमें उत्तर प्रदेश शामिल है? तो इसमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है, ठीक है, यूपी भी इसमें शामिल है। तो इस तरीके से क्लास नोट्स की नोट मेकिंग भी आप कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट है आपका क्लास नोट्स में कोई डाउट है, रिकॉर्डेड लेक्चर में कोई डाउट है तो आप डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में पूछ सकते हैं। उसमें एडमिन एक्टिव रहते हैं, विद इन सिक्स आवर्स आपके डाउट का रिप्लाई यहाँ पे किया जाता है। अगर आप ओनली study material वाले ग्रुप में हैं तो जिसमें डेली क्लास नोट्स मिलेंगे, डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट नहीं मिलेगा, आप अपना डाउट इस नंबर पर भेज सकते हैं। विद इन ट्वेंटी फोर आवर आपकी समस्या का समाधान करने का प्रयास किया जाएगा। जो लोग फुल पेड ग्रुप में हैं उनके डाउट क्लियरेंस में हमारा कमिटमेंट होता है कि विद इन सिक्स आवर्स यानी छः घंटे के भीतर आपके डाउट का रिप्लाई किया जाए। ये मैक्सिमम ड्यूरेशन है, इससे पहले ही आपके डाउट्स का समाधान यहाँ पर कर दिया जाता है। तो 15 मई के अराउंड आपकी डेली क्लासेस मिलना शुरू हो जाएंगी। तब तक डेली नोट्स का अध्ययन आप शुरू कर सकते हैं, हिंदी का अध्ययन आप शुरू कर सकते हैं, PAID QUIZ लगाना चाहें तो शुरू कर सकते हैं। इस तरीके से हमारा पेड ग्रुप यहाँ से शुरू हो जाता है। बाकी कोई आपका डाउट है आप डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में रख सकते हैं।